क्या से हैं आप सब इंग्लिश भी का लेक्चर है आपका 14 जन्वरी की रेट से और देट थरस्टे है चैप्टर नमबर 9 स्टार्ट किया था दिस एंड डैट ये और वो हमने ये पढ़ा था कि दिस हम नियर तिंग्स के लिए पड़ते हैं यानि कि जो हमारे पास होती है और देट हम पड़ते हैं फार वे जो चीज़ें हमसे दूर होती है इन दोनों की डैफिनेशन की थी हमने पहले आज हम इसकी एक्सेसाइज करेंगे पेज नमबर 5 के उपर ये देखें पिक्चर दियां उन्होंने हमें और हमने उनके ओपर टिक करना है कि पास की चीज़ों के लिए डीस पर टिक करना है और दूर की के लिए हमने लुहां उन्हेंद पर क्ट करना ऐसेज़ों के और दूर की चीज़ों के लिए हमने टीज़ों करना है कि हमने दdı kिखें थीज शाव हें अ भ next this that is an umbrella अब यह umbrella हमसे दूर है के पास है पास है तो हमने this पे टिक किया this is an umbrella look at the pictures and write this or that in the blanks हमने pictures को देखना है अब हमने blanks के अंदे लिखना है this or that जो चीदे हमारे करीब है नियर है उन पे this और जो हमसे दूर है far away है उन पे that dash is a window यह एक खिड़की है यह खिड़की हमारे पास है के दूर है पास है नियर है तो हमने लगाया this this is a window यह एक खिड़की है dash is a door अब यह door देखें picture में डोर हमसे दूर है far away है that is a door वो एक दरवाजा है next year dash is a kite हम यह kite देखें पतंग हमसे दूर है तो हम क्या लगाएंगे that that is a kite वो एक पतंग है dash is a goat अब देखें goat गोट हमसे दूर है के पास है दूर है तो हमने इदर क्या लगाया that that is a goat वो एक बकरी है डेश इस लेंप लेंप क्या है अब लेंप हमारे करीब है तो हम क्या लगाएंगे इस पर दिस इस आ लेंप यह एक लेंप है नेक्स पिक्चर देखें डेश इस माई फ्रेंड फ्रेंड किदर है अब करीब है करीब है नियर तो हम लगाएंगे दिस दिस इस माई फ्रेंड य वो भी साथ में आपने याद करनी है